Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी क्लासिफिकेशन ऑफ accident के बारे में, ठीक है, यानी कि types of accidents. अब क्या हुआ था, जब causes of accident आए तो ये भी देखा गया कि कितने टाइप के accidents जो हैं वो सामने आते हैं, कोई major injury, minor injury, near miss या और भी कुछ अगर ऐसा होता है उनके बारे में, उनके लेवल्स के बारे में बात की गई। तो देखिए फर्स्ट रहता है जैसे कि फर्स्ट एड accident, जिन्हें हम फर्स्ट एड देके ठीक कर सकते हैं। सेकंड लॉस्ट टाइम accident, उसमें क्या हुआ, हम जल्दबाजी में थे, ठीक है, हमें वो काम जो था वो हम ठीक से कर सकते थे पर हमें जल्दी थी किसी और काम की, ठीक है। और जो थर्ड है वो है होम केस accidents, घर में होने वाले accidents, ठीक है। First aid accident, lost time accident क्या है, वर्क प्लेस पे हो सकते हैं दोनों ही। और होम accidents क्या है, जो होम केसेस हो जाते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप कुछ कर रहे थे, ऊपर चढ़ रहे थे, गिर गए या जो भी है, ठीक है। तो इस तरीके के accidents जो है सामने आए। रोड accidents भी आते हैं लॉस्ट टाइम accident में, जी आपको जाने की जल्दी थी, आप फास्ट गाड़ी चला रहे थे तो accident हो गया, इस तरीके के accident सामने आए, ठीक है। तो ये तो बात हुई क्लासिफिकेशन ऑफ accident के बारे में, अकॉर्डिंग टू लेंथ और रिकवरी के बारे में, ठीक है। फर्स्ट एड accident हम ठीक कर सकते हैं, एक बार उन्हें फर्स्ट एड दे सकते हैं, ठीक है। लॉस्ट टाइम में क्या रहता है, आप जो भी वर्क प्लेस पे डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं वहाँ पे क्या है, विदाउट लॉस्ट टाइम accident क्या है, जल्दबाजी में होने वाली चीज़ें जो होती हैं, ठीक है। तो देखिए सेम यही आया। माइनर accident, माइनर इंजरी क्या होती है, बहुत ही कम आपको लगी है चोट, ज़रा सी चोट आई है, फर्स्ट एड ट्रीटमेंट आप लेंगे तो आप नेक्स्ट डे ठीक हो जाएंगे, ठीक है। लॉस्ट टाइम accident वही है, कोई पर्सन है अपने काम पर है, जा रहा है, टेम्पररी क्या है इम्पेयर्ड हो जाता है, मान लीजिए किस तरीके से, जैसे कि उसे ज़्यादा काम कराया जा रहा है उसकी वर्क प्लेस पे, अब उसे हो गई थकावट, ठीक है। अब उसके कारण क्या है होने वाले accident, यानी कि उसका थकावट के वजह से ध्यान नहीं लग पा रहा है काम में, क्योंकि वो थक चुका है, फटीग हो गई है उसको, तो इस वजह से होने वाले accidents उन्हें भी कहा गया है लॉस्ट टाइम accidents, ठीक है। तो हर इन्फॉर्म, हर फैक्ट्री को, हर फैक्ट्री को, हर वर्क प्लेस पे ये इंस्ट्रक्शन दे देनी चाहिए कि कोई भी वर्कर फोर्टी एट आवर्स से ज़्यादा काम नहीं करेगा, ट्वेंटी फाइव से तो ट्वेल्व आवर्स से ज़्यादा काम नहीं करेगा, और रेगुलरली अगर वो ड्यूटी कर रहा है तो उसे बीच में एक गैप, एक ऑफ मिलना चाहिए, ठीक है। और साथ ही क्या, हर घंटे में हो, मतलब हर फोर्टी एट घंटे में होने वाले accidents की रिपोर्ट्स तैयार करके पूरी जगह इन्फॉर्म कर देना चाहिए कि इस तरीके के accident सामने आए, जिससे कि क्या हो सके, आने वाले और जो accidents हैं उन पे हम अपना बचाव कर सकें।
माइनर accident में यही बताया गया है, जिसको भी चोट लगती है तो उसको फोर्टी एट आवर्स तक एटलीस्ट रेस्ट देना चाहिए, उसके बाद उसे काम कराना चाहिए वापस। जो भी accident हुआ था उसकी रिपोर्ट पहुंचा देनी चाहिए ऊपर तक कि इस वजह से accident हुआ था, ये रीज़न था accident होने का, ठीक है। और जिससे कि क्या हो, जो भी accident जिस भी कारण से हुआ था उस पर इम्प्लीमेंट करा जाए और ध्यान दिया जाए, ठीक है। तो माइनर accident ये बताता है, ठीक है। रिपोर्टेबल accident सेम वही है, जब आपका कोई भी accident हो जाता है तो कैसे हुआ था, क्यों हुआ था, उसकी एक रिपोर्ट तैयार करना, ये आपका सुपरवाइज़र का काम होता है कि उसको हायर मैनेजमेंट तक पहुंचाए, बताया जाए कि इस इंसान को इतनी इतनी चोट आई है और इसे फोर्टी एट आवर्स का एक रेस्ट दिया जाए। उस इंसान को एटलीस्ट देखा जाए कि उसे कितनी चोट है और उसके हिसाब से उसे एक रेस्ट मिले, ठीक है। जो भी accident हुआ है, जो भी रीज़न था accident के पीछे, वो सारी रिपोर्ट एक तैयार होनी चाहिए, ठीक है। तो इसे रिपोर्टेबल accident बताया गया है। Accident इन्वेस्टिगेशन इसमें बताया गया है। देखिए, कोई भी accident होता है उसकी इन्वेस्टिगेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। होने वाला जो कारण था वो क्या था, अगर हमें वही नहीं पता चलेगा तो हम आगे क्या कर पाएंगे। तो इसलिए इन्वेस्टिगेशन ऑफ accident होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी आप इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो उसमें ये रूट कॉज सामने आता है कि क्यों हुआ था accident, और ये भी पता चलता है कि वो किस टाइप के accident था और किस हद तक उस इंसान को इंजरी हुई है या कोई हार्म हुआ है भी या नहीं। तो ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्यों हुआ था accident, किस लिए, किस वजह से हुआ था, ऐसा तो नहीं आ, किस चीज़ में ख़राबी है, ये सारी चीज़ें जानने के लिए इन्वेस्टिगेशन कराई जाती है कि हम जान सकें, हमारे पास एक रिपोर्ट तैयार हो, हमारे यहाँ जो accident हुआ था उसके बारे में हमें पूरी इन्फॉर्मेशन हो कि इन इन रीज़नों से accident हुआ था और हम इससे कैसे आगे बचाव कर सकते हैं, ये सब बातें इसमें बताई गई हैं, ठीक है। तो इन्वेस्टिगेशन, accidents इन्वेस्टिगेशन क्या है, आपको बता रहा है कि आप किस तरीके से एक प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रोसीजर यही है कि जो भी accident हुआ है उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, उसका मेन कॉज जानना। जब आपको ये पता चल जाता है तो ये भी देखना कि हम इसमें क्या क्या इम्प्लीमेंट करके उस तरीके के accident दोबारा होने से रोक सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या आया, किसके अंदर आया, accidents के अंदर ये तीन चीज़ें आई, minor accident, reportable accident, lost time accident, first aid accident भी आया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें ये शो कर रही थी कि जब भी क्लासिफिकेशन ऑफ accident देखा गया, जब क्लासीफाई किया गया तो इस तरीके की ये चीज़ें सामने आई, ठीक है। अब ये इसलिए किया गया ताकि हमें भी तो पता रहे कि कितने accidents टाइप हो सकते हैं, क्लासिफिकेशन उसकी कितनी हो सकती है। जब हमें क्लासिफिकेशन पता चला तो हम उसके रू उसके क्या रोकथाम के लिए तैयार हो गए, हम कैसे उन accidents को रोक सकते हैं, बचाव कर सकते हैं, अपने वर्क प्लेस पे रहने वाले पीपल को सेफ रख सकते हैं, उन सारी चीज़ें हमको ईज़िली हम पता कर सकते हैं, ठीक है। किस accident से कितना हार्म हो रहा है, किसको फ़र्स्ट एड देना, वैसे तो फ़र्स्ट एड सभी को दिया जाता है, किसका accident जो है उस केवल फ़र्स्ट एड से हम ठीक कर सकते हैं, उसे एक रेस्ट दे के हम ठीक कर सकते हैं, क्या रीज़न रहा accident होने का, ये सारी चीज़ें बिल्कुल पता होना चाहिए, क्योंकि क्या हो सकता है इनसे नेक्स्ट होने वाले accident से हम बच सकते हैं। अपने फील्ड में, अपने वर्क प्लेस पे होने वाले जो आगे के accidents हैं उनसे हम बच सकते हैं। ठीक है, तो आज मैंने आपको क्लासिफिकेशन ऑफ accidents के बारे में बताया, जो कि कॉजेज़ ऑफ accident से ही रिलेटेड है। क्लासिफिकेशन इसीलिए बताया गया ताकि accidents जो होते हैं वो एग्जैक्टली किन किन रीज़न से होते हैं और उनको कैसे क्लासीफाई किया गया है वो इन सब में बताया गया था। ठीक है, तो जो भी है अपने वर्क प्लेस पे जो कॉजेज़ हैं accident होने के कॉजेज़ जो हैं उनको रोकना, ठीक है, accident के बारे में जानना कि किस तरीके का accident है, कितनी इंजरी उससे हुई, ये सारी चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो आज मैंने आपको क्लासिफिकेशन ऑफ accident के बारे में बताया। So thank you.